हाई गाईज, All About Exam YouTube चैनल में आप सबों का स्वागत है आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे जो एक्जाम होने वाला था IIT J, NEET और जो IIT Men's और Advanced के जो एक्जाम होने थे उन्हें क्या पोश्पोंड किया जाएगा या पोश्पोंड नहीं किया जाएगा चुकि आप सब जानते हैं कि CVSC के 10th और 12th बोड के जो पेंडिंग एक्जाम थे उन्हें CVSC बोड ने कैंसिल कर दिया है तो क्या उसका असर इस NEET एक्जाम पर परने वाला है तो यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है With the CVSC Board and ICSC Board Announcing the Cancellation of Class 10 and Class 12 Board एक्जाम जैसा कि हमने खबर देखा कि CVSC Board और ICSC जो बोड है उसने जो 10th और 12th के एक्जाम होने थे उनको कैंसिल करने का एलान कर दिया है Students who are preparing for J.E. Men's, J. Advance and NEET 2020 are now apprehensive about the cancellation of J.E. and NEET अभी भी हम बात करें अगर J.E. exam को preparation करने वाले साथ J.E. Men's, J.E. Advance या NEET के जो preparation कर रहा है जो चातर उनको अभी तक ऐसा कोई information नहीं मिला है Final की clear आपका exam cancel होगा ऐसा कोई information नहीं मिला है जैसा कि CVSC के तरफ से information दे दिया गया है कि CVSC का exam cancel कर दिया गया है Due to the growing number of coronavirus cases, the CVSC board's exam 2020 was announced canceled on Thursday यह आप सब जानते हैं CVSC का board coronavirus के कारण Thursday को जो final decision आया उसमें cancel कर दिया गया है According to the CVSC board, the CVSC board class 10th exams have been canceled while the CVSC board class 12th exams have been canceled with provisions जैसा कि आपको पता होगा 10th exam CVSC का उसे पुड़ी तरह से रद कर दिया गया है, 7th ही आपका 12th exam CVSC 12th exam उस exam को provisions के दहार पर cancel किया गया है और इसमें students को options दिये गया है, 2 options दिये गया थे The CVSC board class 12th exam will be conducted for students who opt to write the exam देख सकते हैं इसमें 2 options दिया गया था कि जो चातर चाहें exam को write करने के लिए, exam देने के लिए वो next जब coronavirus खतम होता है और exam होता है CVSC का तो उसमें वो exam दे सकते हैं या फिर वो अपने internal assessment का धार पर number प्राप्त कर सकते हैं जो 15 July तक उन्हें दे दिये जाएगा ऐसा CVSC के तरफ से कहा गया है जो Supreme Court के द्वरा भी कहा गया है अब हम NEET की बात करें जहीं एक्जाम की तो देख सकते हैं according to an earlier announcement by HRD Minister जो हमारे HRD Minister रमेश को खड़ियालनी सांग जी है इनके द्वरा पहले से जो announce किया गया है the NATA जो आप सांते होंगे NTA National Testing Abhyaas APE will not have test models in the Hindi पहले से इस जो NTA मतलब National Test Agency का जो एप था नेशनल टेस्ट अभ्यास का जो एप था इस पहले हिंदी में NEET और जेइमेंस के प्रिप्रेशन के लिए models paper नहीं अवलेबल थे लेकिन फिर बात में HRD Minister के दिशा निर्देशों पर फिर से इन पे जो हमारे NTA का जो अप्लिकेशन है नेशनल टेस्ट अभ्यास का जो एप है उस पे हिंदी में भी कोस्टन्स को जाड़ी करने का काम किया गया जो फ्री ऑफ कोस्ट है आप इसे पर सकते हैं और इसे समझ सकते हैं आगे फिर देख सकते हैं जेमेंस 2020 और अधरवाइज सेडूल टो भी कंडुक्टर फ्रम जुलाई अठार तो जुलाई देख सकते हैं जेमेंस 2020 का जो एक्जाम था वह पहले जुलाई 18 से ले करके तेश जुलाई तक के बीच में चंड़क्ट कराया जाना था वहीं पर जेए एडवांस की बात करें तो अगस्तेश को यह होना था सांथ ही नीट की एक्जाम की बात करें तो 26 जुलाई को यह एक्जाम होना था क्योंकि एक तरीक आपका एक्जाम होना था एक्जाम होना था एक से स्टाट होना था एक जुलाई से लेकिन अभी पांच दिन पहले यारी 26 पचीस चबिस को इसका फैसला आया कि आपका एक्जाम केंसिल कर दिया गया लेकिन अभी हम बात करें जो डेट पहले से जेए मेंस और जेए के लिए एडवांस के लिए एनाउंस किया गया है वह 15 से 18 से है 18 जुलाई इसे है तो उसमें अभी टाइम है इसलिए अभी उसको रद करने की खोशना नहीं की गई लेकिन ये पॉसिबिलीटी ज्यादा है कि आपका एक्जाम पोस्ट पॉर्ण नहीं होगा क्योंकि बहुत सारे जो चातर के पैरेंट से उनका भी ट्वीटर पर देख लिए ट्वीट किया रहा है तो इस भाड़ी मात्रा में देखते हुए इस एक्जाम को लग रहा है कि कैंसिल किया जा सकता है एक्वार्डिंग टू सोर्स जो से पता लगा है जो एक्जाम होने वाला है और अल्सो लाइकली टू बीडेफर दिस ये इंटू इन भीव आफ इंक्र कोविड-19 क्राइस से क्रोस देख सकते हैं अब एक्लियर तो लिखाए गए कि सोर्स जो स्रोत है उसके पता लग रहा है कि जहीं क्या मेंस जहीं मेंस का अग्जाम जो होने वाला है इसमें लाखो च्छात्र एक्जाम में बैठेंगे तो इस एक्जाम को इस साल डिफर किया अफिसियल लेकिन ये संभावना बहुत ज्यादा 80% संभावना ये व्यक्त किया जा रहा है कि आपके एक्जाम को नीट के एक्जाम जहीं के एक्जाम कम से कम अगर जहीं मेंस का एक्जाम एडवांस अगर नहीं पोस्ट पॉन हो रहा है तो आपका मेंस का एक्जाम जहीं म परमेशन फाइनल लेटिस्ट आता है तो थेंक यू